गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज आप लोग पाठ दस का जो फसल उत्पादन एवं प्रबंधन प्रबंध से जो क्वेश्चन है वो ये लास्ट वीडियो में आप लोग सारा क्वेश्चन कर पाएंगे। तो हम लोग वहाँ पर जो क्वेश्चन सोलह तक वहाँ करवा चुके थे उस वीडियो में, आज हम सत्रह क्वेश्चन करवा रहे हैं। इसमें सत्रह क्वेश्चन में है खाद और उर्वरकों उर्वरकों में कोई चार अंतर लिखिए। तो खाद जो होता है, हम लोग जो घर में अपशिष्ट पदार्थ, गाय बैल बकरी सब का गोबर, ये सब कूड़ा करकट जो हम लोग फेंक देते हैं एक गड्ढे में, वो हम लोग को खाद कहलाता है। और जो बाज़ार में जो बिकता है उर्वरक दुकान में और वो खरीद कर लाकर हम लोग देते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं उर्वरक। तो इसमें दोनों में अंतर क्या है ये हम लोग आज हम लोग जानेंगे। तो देखिए इसमें ज़्यादा अंतर है क्योंकि ये एक पैसे से मिलता है और दूसरा हम लोग को घर में फ्री में मिलता है। ठीक, तो यहाँ देखिए पहला नंबर है खाद एक प्राकृतिक पदार्थों पदार्थ है जो गोबर, मानव अपशिष्ट एवं अपशिष्ट पदार्थों से एवं पौधे के अवशेष विघटन से प्राप्त होता है। यानी हम लोग का घर का अपशिष्ट पदार्थ रहता है और गोबर रहता है, ये मिलकर ये खाद बनता है। तो उर्वरक में है तो उर्वरक एक अकार्बनिक पदार्थ है जो फैक्ट्री में बनता है। दूसरा अंतर है खाद खेतों में बनाई जाती है, आप खेत में ही डाल देंगे डायरेक्ट तो वहाँ खाद बन जाएगा। उर्वरक का उत्पादन कैसे फैक्ट्रियों में होता है, यहाँ खेत में आप नहीं बना सकते उर्वरक। खाद में मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में प्राप्त होता है खाद में, और उर्वरक से मिट्टी को प्रचुर ह्यूमस प्राप्त नहीं होता है। तो यहाँ उर्वरक जो उर्वरक जो है उर्वरक से क्या होता है, मिट्टी में जो ह्यूमस प्राप्त होता है जो केचुआ देता है वह नहीं देता है। तीसरा नंबर से तीसरा नंबर हो गया। चौथा नंबर में है खाद में पादप पोषक तुलनात्मक रूप में कम होता है और <clears throat> यह मिट्टी की संरचना को बिगाड़ता है। देखो यहाँ चौथा नंबर में बोला है खाद में पादप पोषक तुलनात्मक रूप से कम होता है, और यहाँ बोला है कि उर्वरक में बोला है कि यह मिट्टी की संरचना को बिगाड़ देता है। यानी ज़्यादा खाद देंगे आप तो क्या होगा, आपका गड़बड़ा जाएगा खेत। अब अठारह नंबर क्वेश्चन है फसल किसे कहते हैं। जब एक ही किस्म के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर नियमित रूप से उगाए जाते हैं इसे फसल कहते हैं, और जो हमारे लिए लाभकारी हो। लास्ट क्वेश्चन है सिंचाई किसे कहते हैं, विभिन्न चरणों का वर्णन करें। तो सिंचाई विभिन्न अंतराल पर फसलों को जल जल देख लेते हैं कहाँ, हाँ, जल सिंचाई विभिन्न अंतराल पर फसलों को जल उपलब्ध कराना सिंचाई कहलाता है। माने अगर यदि वर्षा से हो या आप सिंचाई करके दे, किसी भी तरह से आप करते हैं तो वह सिंचाई कहलाता है। सिंचाई के विभिन्न चरण क्या क्या होता है? मिट्टी की तैयारी के पूर्व सिंचाई करना, पौधे के उगने के बाद सिंचाई कर सिंचाई और मध्यकालीन सिंचाई और फसल में फूल लगने के समय सिंचाई और दोनों दानों के पकने के बाद सिंचाई। ये सब करने के बाद जो है आपको मतलब सिंचाई ये फसल आपको अच्छा उसमें उगेगा। इस वीडियो में इतना ही। अब हम लोग अगला वीडियो अगला चैप्टर में मिलेंगे। इतना ही, धन्यवाद।